इतनी भी पाल्टिया हैं उत्तर परदेश में, सब गुंडाई करती हैं, सभी न गुंडे पाले हैं अगलेशी आदब पिर उनका रुजहान किसी और है, तो इस संबन्द में आईए, यहां मौजूद लोगों से बात करते हैं और उनकी राय जानने की कोशिश करते हैं नाम बताएं अपना पहले मेरे नाम अखलाक राना इस बार विधान सबाचुनाओं में किसकी सरकार हैं? अखलेश तो इसी का दामन्थाम लेते हैं? धरम के लिए बोटने पढ़ लिए विकास के लिए बोट पढ़ रहे हैं लेकिन अखलेश, याद हो जिस तरह परशुराम का मंदिर बनवा रहे हैं हिंदू हिंदू का जाप कर रहे हैं तो यह तो साफ लग रहा है कि पिशली बार यादव उन्हें साथ छोड़ दिया था इसलिए उन्हें वैसी से गडबंदन नहीं करा कहीं हिंदू वोट ना कर जाए तो फिर तो धरम के नाम पर इसीधा वोट पड़ रहा है धरम के बारे में बाते नहीं करेंगे सिर्फ विकास विकास के बारे मेंगाई रोजगार नोक्री मुद्धा धरम का है आप बात नहीं करना चाहरे हैं हम अगले से बात करते हैं आप बताए किसकी सरकार सरकार तो दुबारा भाजपा आ रही है अच्छा दुबारा भाजपा रही है अच्छा दुबारा भाजपा बनाया है और ये जो बाते करते हैं कि जी सब दल हमारे साथ हैं, काँ है दल साथ, सब अपने उसमें जा रहे हैं, मुस्लिम जो है, ओबेसी पे जा रहा है, और कुछ मुस्लिम जो है आठ तस परसेंट हमें भाजपा को मिलना है तो महंगाई मुद्दा नहीं है आपके लिए नहीं हमारा मुद्दा तो विकास का है क्या विकास किया योगी जी आज बहुत किया है परदेश में जो है क्रेम खतम हो गया जो गुंडा गर्दी थी गुंडा गर्दी की बात से याद आया किसान अंदोलन चल रहा था आजय मिस्रिटेनी के लड़के ने किसानों को गाड़ी से उड़ा दिया हाथ रस में एक लड़की की साथ दिर्मा महत्या होती है बलातकार होता है अभी 21 जनवरी में बुलं सहर में ऐसा ही एक बलातकार हुआ राती रात उसको जला दिया गया ना इस्तिरी सुरक्षेत है ना ही क्रीमिनल खतम हुए और कह रहा है क्रीमिनल तो पार्टी से निकल निकल कर आ रहे हैं देखिए ये जितनी भी पाल्टिया है उत्तर परदेश में सब गुंडाई करती हैं सबी न गुंडे पाले हैं नहीं भाजपा तो एक समाजिक पाल्टी है सबी को साथ लेके चलती है और जब कोई भी पाल्टी पक्स में होती है तो विपक्स जो है ऐसे कारिये करता है जिससे के पाल्टी बदनाम हो अरभी की रिपोर्ट भी आई कि क्राइम में उतर पिर्देश सबसे उपर है और बेरोजगारी में सबसे उपर है तो हम यह कैसे कह दें कि यहां गुंडागर्दी खतम हो गई गुंडे तो कुल्दीप सेंगर की बात कर लें को भाजपा से निकल रहे हैं ना क्रीम नल तो नी इस बार इंशालला हम जो हैं पूरा पिर्यास करें हैं कि इस बार हम परदेश में सरकार बनाने के बाद में जितना भी यहां पर परदेश में गुंडाई है और किरैम होता है आपकी बार हम साप कर देंगे अपनी पार्टी में तो हमारे गुंडे हैं ही नहीं सारे गुंड अब रात क्या हुआ है कि ये लोग जुनाओं मैं इनकी जो है हवा निकल रही है कि सारे में योगी-्ओगी हो रहा है सारे में मोदी-मोदी हो रहा है और दिन पर दिन जो है समी करन चैंज हो रहे हैं सब लोग जो है धीरे धीरे भाजपा में आप जा रहे हैं वोटर चार बार के सांसत को 6000 सी टोल में गोली चला दी जाती है गाड़ी में असद्दीन वैसी पर कानून वे उस्था कहा सकत है जाच होगी उसमें पता चलेगा के अभी देखिये प्रोफाइल हमने देख लिए सचिन हिंदू के नाम से उसकी फेस्बूक आइड़ी हमने देखिये वो किता कटलवादी आदमी है कल भी लोगनी के इंदर बारे लागुब लुटे हैं कहा कानून वेस्था बढ़ी आए पास सलसे आप बताएं किसकी सरकार अखलेशकी तो इस देखिये इस बार इस बार क्या 2014 से धरम के नाम पर कहीं न कहीं वोट पड़ रहा है तो आप वैसी की तरफ क्यों नहीं टर्न हो गए वेसी अचल में क्या है वो देश की राज निति कर रहे हैं मतलब समझाएं पूरे देश की अच्छा वो छोटी राज लड़ रहे हैं लड़ा भी रहे हैं उन्हों लोग बागी हम अखलेश को लड़ाएंगे मुद्ध क्या रहेगा इस बार हम मुद्ध तो सभी चलने विकास चाहिए विकास बेरोजगारी कितनी है कारूबार नहीं है लोगों के बिल्कुल खाने खराब फिर रहे हैं संख्य समुदाय के लिए मुस्लिम समुदाय के लिए एहम क्या रहेगा अखलेश मतलब कौन समुद्ध में रहेगा यसे लिंचिंग की घटनाई हुई तो रास्ता थोड़ा हलका हो जाता कहना है गट बंधन अगर कर लिया तो हिंदू वोट फिर कट जाएगा पिछली बार की तर हिंदू राजनीती के तरफ भाग रहें बाग रहें मगर असल में क्या है उसमें हमारे भाई आजम खाँ साब हैं बहुत सारे बना देंगे इस बार इस बार ग्रहमंत्री बना देंगे यह तो वक्त बताएगा देखो अमीद आपको भी नहीं है इंशालला उमीद है उमीद बनेगे इंशालला सत्ता बनेगे बिल्कुल सबसरकार की इस बार किसकी सरकार अकलेश यादव कारण बस कारण गया भारती जिंदा पाटी में लोगों क्या मिला हिंदू और मुसलमान को एक तरफ बाट रहा गया यह हिंदू यह मुसलमान है सिरी बजट की राजनितियों अगलेश यादव सेकुलर हैं बिल्कुल सेकुलर थे हमें लग रहा है है नहीं अगलेश यादव और कुछ नहीं कहना शिरी बखलेश यादव 2017 में 2017 में करीब 70-80% यादव वोट अखलेश के खिलाब गया तो इस बार कहीं नहीं मुसलमानों का नाम देलने से डल रहा है तभी तो हैसी से गडबंदन नहीं किया है जरौत पली तो लाश्म हो जाएगा यहां लास्ट में हो सकता है सीट आने के बाद पर जीतना यह जीतना चाहिए पूरे उस्तर पर्देश में लोग तो कर रहे हैं धरम की राजनीती गुंड़करदी हो रही है लोगों को मारा जा रहा है चोटी जाती हो कुमारा जा रहा है कोई सुनवाई नहीं सब्सक्राइब काम भी करें हैं बहुत काम करें पर आरोफ है कि मुधस्फटनगरट के रवा दिय सब्सक्राइब कर έकavaust तो इनों ने कराया ता एक दंगे के उसमें इनों ने कराया है अर जाटो को अपनी तरasin बाकिनाए बाघ्जम तर्फा पर फैसला किया है मुसलमानों के हक में खड़े हो गए ऐसी ऐसी बातें सामने आईं तो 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 olması तो finger तो वीडियो दिखाया जी वारल हुआ है उसमें एक तरपा उन्होंने करा ता तो सही नहीं था तो इसका असर पड़ा ना चुनावों में अशर पड़ाएगा अब मुद्दा क्या रहेगा मुद्दा तो यही बेरुजगारी गुंडागर्दी खतम वैसी से गटबंदन क्यो को क्या लग रहा है बाव पाल्टी में तो हैंने अमाद मीं हम तो मालूम होगा अंदर की बात हमें जिए पाल्टी में उन्हें लेकर मुस्लिम तो वह इसी को वोर्ट देदो ना जब हिंदू-मसलमान वाली बात है तो वह सी का भी टाम नहीं है जी आने वाले टैम में अजास चल रहे हैं सारी जनता चाहती है कि अखिलेश यादो फिर से सीट पर बैठें गदी पर बैठें और योगी को हटाया जाए इस संबंद में आपकी क्या राए हैं अपनी रहे देना बिल्कुल भी नहीं काली करम को लाइक करें करें और चैनल को सब्सक्राइब खर शाल करें को सब्सक्राइब अबड़ इस आए है।